गाउं चंदेनी में करोना वाइरस से बचने के लिए ग्राम पंचायत द्वारा सैनिटाइजर का छिड़काओ किया गया। इस अवसर पर गाउं की सभी गलियों वा सारवजनिक जगहों पर सैनिटाइजर किया गया। चंदेनी गाउं में इस से पहले भी कई बार गाउं को सैनिटाइज किया जा चुका है। इस मुसीवत के समय हमारा भी कर्तव बनता है कि हम सब देशवासियों को मिलकर सरकार के आदेशों का पालन करना चाहिए ये कोरोना महामारी सबी देशों के लिए बड़ी चुनोती है जिसका हमारा देश डटकर मुकाबला कर रहा है इस कुरोना महामारी से बचने के लिए बार बार अपने हातों को धोना चाहिए और सोशल डिस्टेंसिंग रखना बहुत जरूरी है हम सब को जरूरत मन गरीब लोगों की मदद करनी चाहिए इस अउसर पर समाज सेवी सुरेंदर आर्र ने बताए कि हमारे देश के युवाव को इस समय आगे आना चाहिए और समाज के लोगों को जागरुक करना चाहिए चर्खी दादरी से उमेश सत्साहिब की रिपोर्ट वजह से जाना है तभी उसको छोड़ा जाता है वरना नहीं चोड़ा जाता है और जैसे कि अभी आज परदानमंत्री ने जो है आदेश दिया कि जो हतीन मही तक लोगडाउन का जो हपालन किया जाएगा तो इसमें ग्राम वाशियों से मैं यही प्रार्थना करूंगा कि प जाना चाहेंगे जो ग्राम के जो यूवा है वो कितना बढ़ चड़के इस परणावर्स को भगाने के लिए पारी कर रहे हैं मैं धन्यवाद करता हूं विक्रम जी नाशकर जी मैं सब जे पहले इंडिया टीव न्यूज का पूरे गाउं की तरफ से धन्यवाद देना था जाता हूं हमारे गाउं में आज चटी बार सेनेटाइजर हो रही है हम सरकार ने जो आदेश दिये हैं उसका पूरी तरह से पालंगरे हैं और मैं सरपंज परतिनेजी राजविर्शागवान का भी बहुत धन्यवाद करना जाता हूं कि वो यूवाओं को बढ़ चड़कर अनका साथ दे रहा है और उन्होंने अपने गाउं की चोगल चारों तरफ से धिगरी बहुत लगाये हो हैं और कम से कम तीन चार बार उनको समाड़ काते हैं और यूवाओं को साथ देते हैं और आगे परदानवंत्री जी ने जो तीन माई का समय दिया है उसका भी हमारा ग पूरी तरह है समर्खन कर रहे हैं